हेलो गाइस, मैं हूं ऋषभ और टेक न्यू लेख में आपका स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को भी लाइक जरूर करना। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने WordPress Website पर एक free SSL certificate install कर सकते हो। तो अभी आप देख सकते हो हमारा ये WordPress Website है और यहाँ पर देख सकते हो आप एड्रेस बार में not secure show कर रहा है, मतलब यहाँ पर अभी SSL certificate install नहीं है। ठीक है, तो हम अभी इस पे एक free SSL certificate install करेंगे। तो उसके लिए आपको गूगल में free SSL सर्च करना होगा, free SSL. तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे वेबसाइट्स है जहां से आप free SSL certificates ले सकते हो। तो हम चलते हैं अभी यहाँ पर सेकंड लिंक देख रहे हो आप जीरो SSL पर, यहाँ पे क्लिक करो आप, आप किसी और से भी ले सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर आप टॉप में देख सकते हो प्राइसिंग की लिंक है जिसपे हमें क्लिक करनी है और यहाँ पर आप देखो एक फ्री प्लान है, तो आपको हर तीन महीने पे अपने SSL certificate रिन्यू करनी होगी। ठीक है, तो यहाँ पर हम get free SSL पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर अपनी एक अकाउंट क्रिएट करनी होगी। ठीक है, तो अभी मेरे पास एक अकाउंट पहले से है तो मैं लॉगिन करता हूँ, लॉगिन, और यहाँ पर आप देख सकते हो न्यू सर्टिफिकेट का बटन दिख रहा है आपको, तो यहाँ पर आपको क्लिक करनी है न्यू सर्टिफिकेट, और यहाँ पर नीचे में इंटर डोमेन में यहाँ पर आपको डोमेन नेम अपनी इंटर करनी है। ठीक है, 90 डे सर्टिफिकेट आप सिलेक्ट कर लो, वो फ्री है 90 डे। ठीक है, नेक्स्ट स्टेप, और यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप दोबारा फ्री सिलेक्टेड है अभी। ठीक है, और यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप, तो अब आप देख सकते हो हम वेरीफाई डोमेन की पेज पर आ गए हैं और यहाँ पर आपको अपनी डोमेन नेम वेरीफाई करनी है। तो उसके लिए हमारे पास तीन ऑप्शंस है और उसके लिए हमारे पास तीन ऑप्शंस है। एक है आप ईमेल वेरिफिकेशन कर सकते हो, दूसरा है डीएनएस और थर्ड है एचटीटीपी फाइल अपलोड। ठीक है, तो मैं अपनी डोमेन ऑनरशिप वेरीफाई करने के लिए ये डीएनएस के ऑप्शन सिलेक्ट करता हूं। तो मैं अपने जाऊंगा गोडैडी पर, जहां से मैंने डोमेन नेम लिया था, गोडैडी। तो अभी आप देख सकते हो मैं अपने डोमेन नेम के डीएनएस सेटिंग्स में हूं। तो यहाँ पे मुझे एक डीएनएस रिकॉर्ड के अंदर एक डीएनएस रिकॉर्ड ऐड करनी है, तो जस्ट ऐड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जस्ट मैं नेम कॉपी कर लेता हूँ और नेम में पेस्ट, ठीक है, और टाइप है सी नेम और वैल्यू के अंदर में ये आएगा पॉइंट टू वाला कॉपी, और टीटीएल में मैं वन आवर्स कर देता हूँ। ठीक है, ऐड रिकॉर्ड, और यहाँ पे पहला ऑप्शन यस सेव। तो यहाँ पे देख सकते हो सक्सेस, डीएनएस रिकॉर्ड ऐड हो चुका है। अब दोबारा हम जीरो SSL के वेबसाइट पे चलते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप, और यहाँ पर आपको वेरीफाई डोमेन पे क्लिक करनी है, वेरीफाई डोमेन। तो आप देख सकते हो congratulations your domains have been verified. तो हमारा डोमेन ऑनरशिप वेरीफाई हो चुका है। तो अब आप देख सकते हो हमारे पास यहाँ ऑप्शन आ चुका है your certificate has been issued and is ready for installation. तो हम यहाँ से अपनी सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो और जस्ट आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के लिए सर्वर सिलेक्ट करना है। तो मैं अपना सर्टिफिकेट सी पैनल पे अपलोड करूंगा, इंस्टॉल करूंगा, तो मैं सी पैनल सिलेक्ट करता हूँ। ठीक है, ये आपको अगर जब भी होस्टिंग खरीदते हो कहीं से भी तो आपको सी पैनल का ऑप्शन मिलता है होस्टिंग पे। ठीक है, वेब होस्टिंग के साथ, शेयर वेब होस्टिंग के साथ ज्यादातर प्रोवाइडर्स सी पैनल प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, मैं सी पैनल सिलेक्ट करता हूँ और नेक्स्ट, और यहाँ पे डाउनलोड सर्टिफिकेट कर लेते हैं, डाउनलोड सर्टिफिकेट। तो आप देख सकते हो हमारा सर्टिफिकेट डाउनलोड हो चुका है। तो इसे हम चेक करते हैं फोल्डर में, और ये जो हमारा सर्टिफिकेट डाउनलोड हुआ था इसे हम यहीं पे एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, ठीक है, एक्सट्रैक्ट टू फैक्ट्री दुनिया। अब आप देख सकते हो हमने जो जिप फाइल एक्सट्रैक्ट किया था उसके अंदर ये तीन फाइल है, ठीक है। तो हमें इसी तीन फाइल को सी पैनल में अपलोड करनी है ssl इंस्टॉल करने के लिए। तो अब हम चलते हैं अपने होस्टिंग के सी पैनल में, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो हम अपने सी पैनल पे आ चुके हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे ऑप्शन है, files, database, domains, metrics, software, security. तो ये जो सिक्योरिटी ऑप्शन है इसके अंदर आपको ये दिख रहा है ssl और टीएलएस का लिंक, जिसे हमें ओपन करनी है। और अब आपको यहाँ पे एक दिख रहा है सीआरटी, सर्टिफिकेट सीआरटी, नीचे में है जनरेट, व्यू, अपलोड और डिलीट ssl सर्टिफिकेट्स। तो हमें इस लिंक पर क्लिक करनी है अभी। और यहाँ पे देखो SSL certificates, upload and new certificate. तो यहाँ पे आप जो सर्टिफिकेट में जो कोड है वो भी पेस्ट कर सकते हो, ठीक है। नहीं तो आपको यहाँ नीचे में दिख रहा है, यहाँ पे एक है चूज ए सर्टिफिकेट फाइल, ठीक है। तो जस्ट आपको यहाँ पे चूज फाइल करनी है और यहाँ पर सर्टिफिकेट है उसे सिलेक्ट करके ओपन करना है, ठीक है। और अपलोड सर्टिफिकेट पे क्लिक कर दो आप, गो बैक, ठीक है। तो आप देख सकते हो जो सर्टिफिकेट हमने अभी अपलोड किया था वो यहाँ पर शो कर रहा है इंस्टॉल का। तो इस इंस्टॉल पे हमें क्लिक करनी है अभी। और आप यहाँ देख सकते हो इंस्टॉल एंड ssl website, ठीक है। तो यहाँ पे डोमेन नेम हमारा है फैक्ट्री दुनिया डॉट कॉम, ठीक है। और यहाँ पे सर्टिफिकेट है जो हमने अभी इंस्टॉल किया, और हमें यहाँ पे प्राइवेट की इंटर करनी है, ठीक है। तो प्राइवेट की प्राइवेट की इंटर करने के लिए हमें यहाँ जाना होगा फोल्डर में, और यहाँ पे आप देख सकते हो प्राइवेट डॉट की है, तो इसे आपको नोटपैड प्लस प्लस से व्यू करनी है, ठीक है। तो आप देख सकते हो ये हमारी प्राइवेट की है, तो इसे आप सिलेक्ट कर लो और कॉपी कर लो, और दोबारा आप अपने सी पैनल पे जाओ यहाँ पे, और यहाँ पे जस्ट इसको पेस्ट कर दो आप। पेस्ट हो गया है। तो आप देख सकते हो सीए बंडल यहाँ पहले से इंटर्ड है, तो ये इसे आपको डालने की जरूरत नहीं है। तो जस्ट आपको अब इंस्टॉल सर्टिफिकेट के बटन पे क्लिक करनी है, इंस्टॉल सर्टिफिकेट, और यहाँ पे देखो ssl होस्ट सक्सेसफुली इंस्टॉल्ड, ठीक है। तो आप देख सकते हो हमारे डोमेन नेम के लिए ssl इंस्टॉल हो चुका है। तो जस्ट आप ओके पे क्लिक कर दो, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो फैक्ट्री दुनिया डॉट कॉम और W W W dot factory Duniya dot com secure show कर रहा है, ठीक है। तो अब चलते हैं हम अपने वेबसाइट पर, और यहाँ पर आप इसे रिलोड कर लो इस पेज को, होम पेज है। तो यहाँ रिलोड करने से तो नहीं आ रहा, लेकिन यहाँ पर एड्रेस बार में H T T P S enter करते हैं, और अब आप देख सकते हो हमारा सर्टिफिकेट सक्सेसफुली इंस्टॉल्ड हो चुका है, ssl सर्टिफिकेट। यहाँ देखो ग्रीन बार शो कर रहा है, कनेक्शन इज सिक्योर, ठीक है, connection is secure, certificate is valid. तो आप देख सकते हो इशूड बाय जीरो ssl, ठीक है। और ये तीन महीने के लिए वैलिड रहती है, तो आपको हर तीन महीने पे ये सर्टिफिकेट दोबारा से इंस्टॉल करना होगा, ठीक है। तो आपने देखा कि कैसे आप अपने WordPress Website पर एक free SSL certificate इंस्टॉल कर सकते हो।
तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दे। Thank you.